अगर हमें किसी भी फसल की अधिक पैदावार लेनी है तो वो निर्भर करता है हमारे उस फसल के रिगार्डिंग जो अनुकूल वातावरण है, अगर वो उस फसल को मिल जाता है तो वो जो पैदावार है वो ऑटोमेटिक ज़्यादा आएगी, ना कि अधिक फर्टिलाइज़र डालने से, ना ही कोई अधिक टॉनिक डालने से। किसान साथियों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम मिर्च वाले जितने भी फार्मर हैं, अगर वो mirch ki kheti कर रहे हैं तो उन्हें अगर मिर्च की जो अधिक पैदावार लेनी है और लंबे समय तक जो पैदावार लेनी है, उसके लिए आप छोटा सा जो इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हो। इन्वेस्टमेंट कोई बड़ा नहीं है और जो काम करना है वो भी बिल्कुल सरल है। किसान साथियों, मेन प्रॉब्लम क्या आती है कि जैसे अभी काफ़ी जो गर्मी है वो पड़ने वाली है और ऊपर से अगर पश्चिम साइड वाली हवा चलती है तो वैसे भी जो मिर्च के पौधे होते हैं वो एक टाइप से झुलस जाते हैं। उनके अगर साइड की जो पत्तियाँ देखोगे तो वो भी ऐसा लगता है कि जैसे सन बर्निंग आ गई, यानी कि सूर्य के तेज़ प्रकाश से वो जल चुकी है। एक तो जो धूप है वो डायरेक्ट लगती है, दूसरा अगर पश्चिम साइड से हवा चलती है तो जो पौधे की कंडीशन है वो बड़ी ही क्रिटिकल हो जाती है। इस सिचुएशन में जो पौधा है वो ना तो आपको ज़्यादा पैदावार दे पाता है और ना ही ज़्यादा जो उस पौधे को फ्लावरिंग है वो आती है। किसान साथियों, आपको क्या करना है कि उस मिर्च के पौधे को एक जो कृत्रिम उपाय से, यानी कि मैन मेड अपने हाथों द्वारा जो पॉली हाउस है वो प्रोवाइड करना, यानी कि उस पौधे को जितना जो तापमान चाहिए, अनुकूल वातावरण उसको आपको देना है। उसके लिए क्या करना है कि आप जैसे कि ये आप खेत देख ही रहे हो, पाँच या छः पौधे छोड़ करके एक जो आपको है मक्की का दाना लगा देना है। मक्की का पौधा देखिए अभी सीजन मक्की का चल रहा है, तो मक्की का जो पौधा है वो आप जो हमारी फलदार मक्की होती है जिसके अंदर बूटे वगैरह लगते हैं, वो मक्की आप लगा सकते हो ताकि वो आपको खाने के अंदर भी काम आ जाए। तो मक्की का पौधा क्या करता है कि जो ज़्यादा टेम्परेचर होता है तो जो भी उसके नीचे फसल लगी हुई है तो उसको जो है वो कम से कम अगर बाहर चालीस डिग्री का टेम्परेचर है तो वो मक्की का पौधा उस मिर्च के पौधे को सपोज कीजिए कि पैंतीस डिग्री का जो टेम्परेचर है वो प्रोवाइड करवाएगा। यानी कि एक तरह से जो मिर्च के पौधे की वो सेफ्टी है अपना मक्की का जो पौधा है वो कर देता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि जितने हमारे मिर्च वाले फार्मर है वो ये काम ज़रूर कर ले, पाँच या छः पौधे छोड़कर एक बीज के अंदर मक्की का दाना लगा लें ताकि आप लंबे समय तक और अधिक जो पैदावार है वो मिर्च की उठा सके। किसान साथियों, मिर्च अपने मक्की के पौधे के लिए आपको कोई अधिक अलग से कोई खर्चा नहीं करना, ना कोई खाद डालनी है। इसके अंदर मेन क्या है कि वो तना छेदक की बीमारी आती है मक्की के पौधे के अंदर, तो तना छेदक की बीमारी अपनी मिर्च के अंदर भी आती है। सेम हम इंसेक्टिसाइड यूज़ करते हैं, तो जब भी आप उसे मिर्च को स्प्रे करोगे तो साथ में अगर फुहारा उसको भी लग जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि ऐसी कोई सिचुएशन नहीं आएगी जिसके कारण वो मक्की है आपको परेशानी दे। उम्मीद करता हूँ किसान साथियों जानकारी आपको समझा चुकी है। धन्यवाद।